मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में तोड़फोड़ करने आए हैं पीडब्ल्यूडी के ऑफिसर मिलावट राम जी। अरे देखिए, आप पर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आप पैसे बचाने के लिए नई सड़कें नहीं बनवाते, बल्कि उन्हीं टूटी हुई सड़कों की मरम्मत करवा देते हैं। ऐसा क्यों?
ना ना, मैं ऐसा पैसा बचाने के लिए ना करता, वक्त बचाने के लिए करता।
है?
और नई सड़क बनाने में जितना पैसा लगेगा उतना पुरानी सड़क को रिपेयर करने में भी लगेगा। सीधी बात है। <laughs>
देखिए, आप पर यह भी इल्जाम है कि आप ग्रामीण क्षेत्रों में हर साल एक नई सड़क बना देते हैं, लेकिन सिर्फ फाइलों में, वो क्यों?
मैं खुद हैरान हूं कि वो गांव कहाँ हैं, कौन से हैं जिनके नाम से ऊपर से फंडिंग आ रही है। हैं? हैं?
हैं?
हैं?
देखिए, आप पर यह भी इल्जाम है कि आप अपना काम पूरा नहीं करते।
ये तो गलत बात है। मैं तो अपना काम कर देता हूं फटाक से, मतलब सड़क बना देता हूं मैं यूं एक दिन में। वो तो सड़क के ऊपर है कि वो कितने दिन चले।
देखिए, आप पर यह भी इल्जाम है कि आप ऐसी ऐसी जगह पर पुल बना देते हैं जहां पे नीचे नदी ही नहीं बहती।
भाई नदी के लिए पुल नहीं है भाई, वहां पे इतने इतने बड़े खड्डे थे, सर्वे हुआ कि क्या किया जाए।
तो
किसी ने बोला भाई इसमें मिट्टी की भराई कर दो। मिट्टी की भराई में जितने दिन लगने वाले थे, जितना पैसा लगने वाला था, हम लोगों का दिमाग खराब हो गया। तो निर्णय ये लिया गया कि इसके ऊपर पुल बना दो। पुल मैंने फटाक से बना दिया।
हैं? मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद हैं देश के एक जाने माने नेता।
ठीक है, शुरू करो यार।
देखिए, यहाँ पर सबसे पहला आरोप यह है कि आपने पार्टी की रैली में लड़कियों के साथ डांस किया, आपको मजा आया? अब, अब मेरा मतलब है कि क्यों किया?
तो क्या हो गया, क्या हो गया है? ये हमारे देश की परंपरा है। हमारे देश के पति अपनी पत्नियों के इशारों पर नाचते हैं, हमारे देश के नेता हाई कमांड के इशारे पर नाचते हैं। तो मैंने सोचा इशारों पे क्या नाचना, चलो इनके साथ ही नाचते हैं। तो मैंने परंपरा का निर्वाह किया है।
देखिए, आप पर यह भी आरोप है कि आपने लड़कियों के साथ डांस करके इस समाज को एक गलत संदेश दिया है।
गलत संदेश दिया है? कोई गलत संदेश नहीं दिया है, बल्कि हमारे नाचने से समाज को यह संदेश गया है कि कोई भी पार्टी की रैली में किसी नेता का नाचना अच्छा नहीं है, वरना मीडिया वाले पीछे लग जाते हैं।
देखिए, आप पर यह भी आरोप है कि आपने उस दिन बहुत सारी शराब पी रखी थी।
गलत है।
वही मैं बोल रहा हूं, बिल्कुल गलत है।
नहीं नहीं, ये सवाल गलत है। मैंने शराब नहीं पी रखी थी, मैं शराब को छूता भी नहीं हूं। भांग और शराब में आपको फर्क करना चाहिए। भांग की बात ही कुछ और है यार।
देखिए, आप एक एमपी हैं, आपको इस तरह से लड़कियों के साथ नहीं नाचना चाहिए।
क्यों नहीं नाचना चाहिए? ऐसा कोई नियम है? मैंने ऐसा कोई नियम पार्लियामेंट में आज तक नहीं सुना।
मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद है एक ऐ नेताजी।
उई हुई उई हुई हेलो डार्लिंग, हेलो सर, सत श्री अकाल, दसो जी।
देखिए नेताजी, आप पर सबसे पहला आरोप यह है कि आप स्ट्राइक के वक्त कुछ नहीं करते हैं। आप ये बताइए कि आपने रेलवे स्ट्राइक के टाइम पे क्या किया?
डार्लिंग, मैंने बहुत कुछ किया यार, बल्कि बहुत कुछ करना पड़ा। स्ट्राइक के दिनों में मैंने रेलवे की बजाय फिर फ़्लाइट से यात्रा की। उई हुई उई हुई।
देखिए, आप पर यह भी आरोप है कि आप बिना कुछ किए नेता बन गए, जबकि आप ये बोल रहे हैं कि आपने बहुत ज़्यादा मेहनत की नेता बनने के लिए।
डार्लिंग, मैंने बहुत मेहनत की यार। मैंने चार मर्डर किए, मैंने बारह डकैतियाँ डाली, डेढ़ सौ लोगों को चूना लगाया, तीन सौ लोगों का किडनैप किया, फिर नेता बना यार। उई हुई, कमाल है यार, वेरी गुड यार।
आपको उसके बाद जेल नहीं हुई?
हुई थी यार, पर कैदियों ने जेल में घुसने से मुझे मना कर दिया। कहने लगे अगर ये जेल में आएँगे तो जेल का माहौल खराब होगा। मैं क्या करता यार, मैं क्या करता। फिर मैं नेता बन गया। उई हुई उई हुई उई हुई।
मिलॉर्ड, आज हमारी अदालत में मौजूद हैं राजनीति की एक जानी बेमानी शख्सियत, नेता कुकरम सिंह जी। <laughs> देखिए नेताजी, आप पर सबसे पहला इल्जाम यह है कि आप आँखें बंद करके सरकार चलाते हैं।
<laughs> भाई हमारी मजबूरी है,
हैं?
मुझसे जनता के दुख देखे नहीं जाते।
देखिए, आप पर यह भी इल्जाम है कि आप अपना काम नियम से नहीं करते।
अरे मैं तो बहुत नियम से करता हूं, काम न करना मेरा हमेशा का नियम है और इस नियम का मैं कड़ाई से पालन करता हूं।
देखिए, आप पर यह भी इल्जाम है कि आप पार्लियामेंट में कुत्ते बिल्लियों की तरह लड़ते हैं।
ओह, यहीं तो फंस गए तुम। पार्लियामेंट के सेशन को फिर से देखो, अच्छे से देखो। हम कुत्ते बिल्लियों की तरह नहीं लड़ते, बल्कि कुत्ते बिल्ली हमारी तरह लड़ते हैं।
देखिए, आप पर यह भी इल्जाम है कि आप गरीबों के लिए कुछ नहीं कर रहे।
अरे गरीबों के लिए तो हम काम कर रहे हैं। आजकल हम गरीबों को गरीबी का प्रमाण पत्र दिलवा रहे हैं जो उनके अधिकारों की रक्षा करेगा। अब कोई भी किसी भी गरीब को फुटपाथ पे सोने से, ब्रिज के ऊपर सोने से, ट्रेन के पीछे सोने से, मालगाड़ी के डब्बे में सोने से, बस स्टॉप के पीछे सोने से, बाकड़े के पीछे सोने से रोक नहीं सकता।
हैं?